नमस्कार, khabar kalyug में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ समीक्षा। इस वक्त की बड़ी खबर।
है और चुनाव माहौल में काफ़ी लोग जो है अपने घर पे बैठ कर के लोग चर्चा कर रहे हैं। तो चलिए हम कुछ लोगों से जुड़े हैं यहाँ पर और हम बात करेंगे। यहाँ पर बुजुर्ग दादाजी हमारे बैठे हुए हैं। दादाजी क्या नाम है आपका?
श्याम से
दादाजी हम आपसे ये जानना चाहते हैं, पहले तो आप ये बताएं कि किस गांव के निवासी हैं और कहाँ पे हम विराजमान हैं, अभी कहाँ बैठे हुए हैं?
बुढ़ेरा।
बुढ़ेरा में बैठे हुए हैं। तो दादाजी ने बताया हम श्याम सिंह हैं और द- बुढ़ेरा गांव के निवासी हैं यहाँ पर। तो हम दादाजी से बात करेंगे कि वर्तमान में जो सरकार रही उससे कितने खुश रहे आप?
खुश काय को रहे वो? हैं? हैं?
दादा दादा आ- क्यों खुश नहीं रहे आप?
अरे को काऊ पूछते नहीं अब जाओ हम सीधा आदमी बेचारे पढ़े लिखे है नहीं है गए ना खा बिना के पैसा चाहिए जो चाहिए फिर भगे चले जाओ।
सरकार चली गई है।
जी।
और
तो दादाजी का कहना है कि हम वर्तमान जो सरकार भाजपा की थी उससे हम बिल्कुल खुश नहीं हैं, क्योंकि हमारे लिए कोई भी योजनाएं लागू नहीं हो पाई और कोई किसी को यहाँ पूछता नहीं है। एक बार बन जाता तो फिर चले जाते आगे। दादा ऐसी कोई वजह है खास करके जो कि आप बता सकते हैं कि इसकी वजह से हम खुश नहीं हैं?
अरे जी लाभ के पीछे खुश नहीं है और क्या है?
जी दादा वो अ, भाजपा सरकार के लोग बाग डायरेक्टली कहते हैं कि हम सरकार में बैठे और हम जो भी पैसा डालते हैं गरीब लोगों को, चाहे आवास ले लो या कुछ भी ले लो, तो सीधा आकर के आपके खाते में आता है।
कोई को, को, कौन लाभ नहीं मिली? काय को आ रहा हो खाते में आठ साल लेटेंगे कागज दे दे के जमा कर कर के वे हो गए पैसे नहीं आ रहे हैं?
जी जी। तो इस प्रकार से दादाजी ने कहा कि हमने अपने शौचालय के लिए कागज़ दिए और शायद पैसे भी, कुछ पैसे भी दिए क्या?
नहीं पैसे नहीं दिए।
पैसे नहीं दिए, कागज़ दिए। कागज़ दिए तो हमारे यहाँ शौचालय नहीं बना। अगर हम कुछ पैसे वैसे दे देते तो शायद बन सकता था।
हाँ तो तो बन जाओ पैसे।
तो दादाजी ने ऐसा स्पष्ट आरोप लगाया और कहा कि हम किस लिए अ, भाजपा को अ, अ, सपोर्ट करें, क्योंकि भाजपा में ऐसे गुण नहीं हैं इस प्रकार से। दादाजी अगर देखा जाए तो अ, आज की स्थिति देखा जाए कि कांग्रेस पार्टी से अ, विधायक जी जो है ना कांग्रेस पार्टी से हैं, तो क्या कारण हुआ कि आप लोगों का विकास नहीं हुआ?
हम्म।
मतलब विधायक जी तो अपने कांग्रेस पार्टी के थे। जी
तो बिन की कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के थे अगर मैंने की करना सरकार नहीं आती है सरकार होती अभी क्या करते बेचारे।
दादा, 18 महीने सरकार कांग्रेस की रही, तो उसमें क्या लाभ प्राप्त हुआ उस समय आपको?
लाभ तक तो टाइम ही नहीं आ पाओ। लाभ जो जो लाभ आती तो तक टाइम ही नहीं आ पाओ तो मैटर जाए।
एक किस्म से देखा जाए तो इनका कहना ये है कि कांग्रेस उस समय बच्चा थी और बच्चा में ही अगर उसको नष्ट कर दिया गया तो अब कैसे लाभ प्राप्त होता। लेकिन अब आने वाले समय में दादाजी का ऐसा उत्साह लग रहा है, शायद आ, किस मतलब उसको देखना चाहते हैं आप, किसकी सरकार देखना चाहते हैं?
कांग्रेस ज़्यादा ही का सभी हिना बीच तो पूरी कांग्रेस।
कांग्रेस की सरकार देखना चाहते हैं। दादा अगर बात करें अपन, जैसे ज़्यादातर यादव हैं यहाँ पे ग्रामीण में, यादव ज़्यादा है इस बुढ़ेरा गांव में, और यादव के लोग बाग भी मतलब जो है विधायकी चुनाव पर लड़ रहे हैं, तो उनके लिए क्या कहेंगे आप?
नहीं बराबर या तो बराबर नहीं बराबर है जी।
नहीं मतलब जैसे अभी दो यादव चुनाव लड़ रहे हैं और यादव एक जाति के ऊपर अगर बात करें तो उनके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए जा, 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 जाति को चुनाव नहीं वो तो कांग्रेस का कांग्रेस को चल रही है।
जातिगत चुनाव नहीं होते। जो जिस पार्टी से जुड़ा हुआ है वो उसको सपोर्ट करेगा।
दादाजी ने स्पष्ट कहा हमको तो विकास चाहिए विकास के लिए हम चुनाव लड़ते हैं ना कि चलिए और भी लोग बाग जुड़े हुए हैं हम बात करेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
मेरा नाम गजेंद्र सिंह परिहार है।
गजेंद्र जी परिहार किस गांव में हम निवास कर अच्छा अच्छा।
हम बुढ़ेरा ग्राम से निवास करते हैं परिहार मोहल्ला है ये।
जी गजेंद्र जी मैं आपके गांव में आया मुझे बहुत अच्छा लगा और यहाँ पे काफ़ी लोग जो है यहाँ पर चर्चा कर रहे थे चुनावी माहौल चल रहा है यहाँ पर।
हम्म हम्म हम्म।
मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि अगर अपनी जो अभी भाजपा की जो सरकार थी तो अभी अपन कितने हद तक उससे खुश थे?
हद तक खुश कुछ नहीं थे क्योंकि सरकार कांग्रेस की बनी थी हम उससे बहुत खुश थे क्योंकि कमलनाथ जी ने और सिंधिया जी थे जब तो उन्होंने घोषणा की थी कि हम किसान का दो लाख तक का कर्ज माफ़ करेंगे। तो जब तक सरकार रही तब तक थोड़े थोड़े से उन्होंने माफ़ करना चालू किया है। कुछ महीने बाद सरकार चली गई है। तो अब कांग्रेस की सरकार में तो बहुत कुछ लाभ मिलने वाले थे जैसे कि हमारे यहाँ गौशाला का निर्माण हुआ है। भाजपा की सरकार आते ही कांग्रेस की पलट जाने के बाद में वो गौशाला भी चालू नहीं करा सके वो। इसलिए हम उससे खुश नहीं हैं।
जैसे कि अभी देखा गजेंद्र जी ने बताया कि मैं इसीलिए खुश नहीं हूँ क्योंकि गौशाला एक गांव में बहुत आवश्यक चीज़ है और वो गौशाला का भी ओपनिंग नहीं हो पाया यहाँ पर, जो कि पूर्व जो मुख्यमंत्री ने योजना निकाली थी कि गौशाला हर गांव में बनना चाहिए, हर क्षेत्र में बनना चाहिए ताकि हमारे किसान परेशान ना हो, वो उनकी योजनाओं को मतलब एक किस्म से यहाँ पर बीजेपी ने दबाया है। इसी प्रकार की चर्चा कर रहे हैं ना आप?
जी बिल्कुल।
आ, ये बताएं आप जैसे कि संतावन साल करीब राज किया कांग्रेस ने, वैसे तो पचहत्तर साल किया, लेकिन तो अब उसमें अपने जो अगर आपको मैं जैसे ज़्यादा लंबा नहीं खींचूं, थोड़ा सा खींचूं, तो कई अपने जो है कांग्रेस नेताओं ने कहा अपने भाषण में कि हम जो भी मतलब पैसा यहाँ से डालते हैं केंद्र से और वहाँ पहुँचते पहुँचते पंद्रह परसेंट बचता है और कस्टमर तक।
हम्म हम्म। नहीं पहुँचते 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 बचता है वो ठीक है लेकिन जब हमारी सरकार कांग्रेस की रही जैसे कि अभी अठारह साल बीजेपी की सरकार रही तो पहले मनमोहन सिंह की सरकार थी तो जब हम फ़सल करते थे तो जैसे कि हमारी धान का रेट चार हज़ार से बयालीस सौ रुपये कुंटल तक था डीजल का रेट पचपन से तिरपन तिरपन से पचपन रुपये लीटर था तो अब धान का रेट पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये चल रहा है और डीजल का रेट सौ रुपये लीटर हो रहा है तो इसमें हमारे लिए लाभ नहीं है इसमें हमारा घाटा ही है।
जी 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 बिल्कुल। जी जी। अब पहले अगर देखा जाए तो जैसे आवास भी आता था तो पहले बहुत कम पैसे आते थे आवास में, लेकिन आज की अगर नौबत देखी जाए तो लगभग डेढ़ लाख के हेर फेर में पैसा आता है अभी।
अरे आता तो जब है जब यहाँ पर मिले किसी को यहाँ आ कहाँ रहा है आवास?
जी जी
आवास आएगा तभी तो पैसा मिलेगा। आवास यहाँ हमारे यहाँ आ ही नहीं रहे हैं।
जी।
और जैसे अभी लाडली बहना जो योजना चली है, हर बहनों को जो है खाते में पैसे डाल रहे हैं और बहनों को आ भी रहा है, तो इससे आप कितना खुश हो?
इससे खुश क्या है, ये तो लॉलीपॉप है, चुनाव आया उन्होंने पैसे चालू कर दिए। अभी उनकी अठारह साल से सरकार रही है, जब से क्यों नहीं बहनों की सोची?
अगर लॉलीपॉप की बात करें तो जैसे पलट बार जब पूर्व मुख्यमंत्री जी ने कहा कि अगर वो 1200 देंगे तो हम 1500 देंगे, हम 3000 तक ले जाएंगे, अगर वह लॉलीपॉप है तो ये भी शायद
नहीं तो हम जैसे कि जैसे कि कांग्रेस की सरकार राजस्थान में भी बनी है, कई राज्यों में बनी है, तो उन्होंने वहाँ पर अभी सरकार
है। और यहाँ पर काफ़ी लोग जो है बढ़िया जो है माहौल है, एक दूसरे को भला कोई किसी को वोट दे लेकिन इससे कोई मतलब विवादित नहीं है यहाँ पे जगह, और एक दूसरे को सहयोग करते, एक दूसरे के साथ बैठते उठते, ये बहुत अच्छा लगा।
भाईचारा बना के रहते हैं हम।
ये भाईचारा है, देखो विकास एक अलग बात है और घर का एक भाईचारा एक अलग बात है। तो इसी बीच हमारे बीच और भी लोग जुड़े हैं। सर क्या नाम है आपका?
रमेश कुशवाहा।
कुशवाहा जी कहाँ से हैं आप?
हम दुबियाई गाँव से।
दुबियाई गांव से हैं।
जी।
तो यहाँ पे आपका आना जाना रहता है?
तो बराबर।
वर्तमान में जो सरकार रही भाजपा, इससे कितना खुश हैं आप?
जी जी। ठीक है रही काम काज ठीक ठाक है लेकिन महंगाई से ना थोड़ी राहत किसान को मिलना चाहिए।
तो अगर महंगाई की अगर बात करें तो लोगों के अनाज का भी दाम बढ़ा है, लोगों की अपनी जो रोजी रोटी का भी दाम बढ़ा है, हर चीज़ का दाम बढ़ा है।
और
अगर उसी पे अगर बात करें अपन तो, तो ये सही नहीं है, है ना?
नहीं ये तो सही है लेकिन काम काज तो ठीक चल रहा है लेकिन ठीक किसान थोड़े अनवृष्ट जैसे हैं थोड़ी महंगाई व्यवस्था है।
अगर किसान की बात करें तो काफ़ी पैसा जो उनके खाते में जा रहा है किसानों के बीच।
जिनसे कछु नहीं वो ना के बरोबर जो पैसा ये का, का है किसान को जो पैसा मिलना चाहिए बा हिसाब से तो नहीं मिल पा रहा है।
चवन्नी दे के अठन्नी पकड़ा रहे हैं।
तो कुल कुल मिलाकर के ये कहना है आपका कि महंगाई बहुत है, इसीलिए हमें अच्छी सरकार नहीं लग रही।
है। बस
तो अब किसकी सरकार अच्छी लगेगी?
नहीं वैसे तो सारी चीज़ें अच्छी हैं लेकिन ये चीज़ें से थोड़ा वंचित प्रभाव तो पड़ा है पहले से पहले से सत्तर साल में जो भी भाजपा ने जो किया जो भी।
प्रभाव तो पड़ा है। हाँ, क्योंकि आप गांव के सरपंच माने जाते हैं, आप अपने आप में एक अहमियत होते हैं, आपकी मुट्ठी में काफ़ी जो है पूर्व सरपंच है तो क्या हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं तो जीत रहती है।
जी। नहीं। जी जी।
तो आप एक बहुत अच्छी दूसरी नज़र से देखे जाते हैं।
सही बात है।
हम लोग आम आदमी तो आम आदमी की तरह देखा, लेकिन आप जो देख रहे हैं तो एक पूर्व सरपंच लगती है आपके अंदर।
ठीक है तो खैर हालांकि हालांकि
तो अब ये वर्तमान में अपन किसकी सरकार चाहते हैं?
नहीं सरकार तो बढ़िया है कौन सब सही चल रहा है लेकिन सब व्यवस्था और मिट गई।
अब ये तो अब तो चुनाव आने वाला है, क्लियर हो गया, सत्रह को हो गई।
क्या है कि तमाम डके डकैती तमाम भी लूटपाट तमाम व्यवस्था चला रहती है सबसे स्वतंत्र है आज के समय में।
हाँ नहीं नहीं, अपना मतलब थोड़ा सा एक क्लियर करके थोड़ा सा करो ताकि वो शब्द जाएं अपने, जो भी लगे आपको, जो भी उचित लगे।
हैं? जी। उचित है। तो सरकार सरकार को काबू बन जाए अपन को कोनो दिक्कत नहीं है। अपन को क्या दिक्कत है?
चलिए, अभी वर्तमान में जो विधायक हैं, क्या वो फिर से विधायक बन सकते हैं?
यानी मर्जी है उनकी बन जाए अच्छी बात है।
भाई वोट तो हम सब डालेंगे।
देखो वे तो राजा महाराजा है देखो मैंने तो विधायक है ते से नहीं है तो तैसे को कोई दिक्कत नहीं है। अभी तो एक आम आदमी मान लो तुम चाहे बैठने उठने वाले आदमी हैं राजा साहब भी बढ़िया है कोनो दिक्कत नहीं
हाँ। तो इस प्रकार से पूर्व में पहले बीजेपी से प्रदीप अग्रवाल भी रहे तो क्या प्रदीप अग्रवाल गलत हैं?
नहीं प्रदीप अग्रवाल भी बढ़िया है।
तो क्या आधा आधा वोट करेंगे अपन?
नहीं जो भी होगा तो देखा जाएगा मतदान तो अंदर का होता है।
नहीं वो अंदर की बात नहीं कर रहे एक बात कह रहे हैं कि मतलब भाई इनके भी विकास में दिक्कत नहीं है उनके भी उनके विकास में भी है तो कहीं नहीं कहीं तो अंतर एक तो होना चाहिए ना।
है। प्रदीप प्रदीप भी बढ़िया है। नहीं वो तो सही बात है।
तो अभी मैं सरपंच साहब से जुड़ा था और भी हमारे भाई लोग जुड़े हैं तो उनसे भी मैं बात करूँगा। क्या नाम है दादा आपका?
हमारा कमल सिंह परियार कमल सिंह परियार।
हैं जी? कमल सिंह परियार। मैं वर्तमान में सरकार जो थी बीजेपी की तो उससे अपन कितने खुश थे?
बढ़िया।
बढ़िया थे। अब वर्तमान में किसकी सरकार होनी चाहिए?
अब जो तो उनका भविष्य है इन्हीं लोगों का भविष्य है किसकी आना है सरकार अब ये कौन बता सकता है?
किनका? नहीं अपने को तो एक माहौल तो लग रहा है कि हम तो एक मन में विचार रखते हैं कि यार
<laughs> साहब वैसे तो कांग्रेस का माहौल ठीक है।
अच्छा कांग्रेस का ठीक है। तो हमें लगता है कि कांग्रेस की सरकार आएगी।
आ भी सकती है ऐसा ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा अच्छा। चलिए कांग्रेस
क्योंकि शिवराज सिंह मुख्यमंत्री चेहरा सही नहीं है।
हाँ। अच्छा सही नहीं है।
हाँ।
तो क्या उनका कार्यकाल खराब लगा आपको?
कार्यकाल उनका सही नहीं है। शिवराज सिंह का कार्यकाल सही नहीं है।
हाँ।
सरकार अच्छी है बीजेपी मगर उनका कार्यकाल सही नहीं हाँ।
हाँ। उनका कार्यकाल नहीं है। तो आप चाहते हैं कांग्रेस की सरकार आ जाए? तो जैसे कि भैया जी जुड़े थे और भी भैया जुड़े हम उनसे ही बात करेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
प्रदीप परियार बुढ़ेरा।
किस जगह के निवासी हैं? बुढ़ेरा। भैया आपने देखा होगा यहाँ मंच लगा और सभी लोग बढ़िया अच्छी तरह से चर्चा कर रहे हैं।
हाँ सब हाँ।
तो हम भी चाहते हैं आपसे कि मैं सरकार की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि वर्तमान में सरकार जो है ना तेईस सौ करीब योजनाएँ जो है चलाई वर्तमान सरकार ने बीजेपी ने।
हाँ हाँ।
अभी कोई भी सरकार ने नहीं चलाई।
नहीं नहीं योजना योजना चलाते हैं लेकिन लागू नहीं करते हैं।
योजना आपको मिली हो या नहीं मिली हो इसकी लागू नहीं करते।
हाँ हाँ
तो जैसे वर्तमान में अभी एक योजना चल रही थी जैसे कि महिलाओं को साढ़े बारह सौ रुपये मिलना तो ये योजना कैसी लगी आपको?
हाँ। ठीक है लेकिन अठारह साल पहले नहीं कर पाई ये योजना अब चार महीने पहले करी है।
बहुत अच्छी बात है। अभी और भी बात करें तो जो भी पैसा आता है सरकार से खाते में आता सीधा लोगों के तो ये योजना आपको अच्छी लगनी चाहिए।
हाँ।
और बिल्कुल इसमें कोई भ्रष्टाचार भी नहीं होता।
चुनाव के टाइम से भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार है।
अच्छा।
पहले योजना चालू करी थी उनने।
तो वर्तमान में जो विधायक हैं रहे हैं या अभी भी कहेंगे हमें विधायक नहीं होना तो उनसे कितने खुश हैं आप?
हाँ। हाँ। उनसे तो खुश हैं क्योंकि उनकी सरकार ही नहीं थी काम ही नहीं किया। तो हाँ सरकार आ जाएगी और विकास होगा क्षेत्र में।
अच्छा। अच्छा तो आप चाहते हैं कि कांग्रेस की सरकार आ जाए और फिर से विकास हो तो संतुष्ट हैं आप?
हाँ कांग्रेस सरकार फिर से विकास होगा। संतुष्ट हैं कांग्रेस।
तो जैसे कि भैया जी से अभी मैं बात कर रहा था अब गजेंद्र भाई की थोड़ी सी चर्चा और रह गई मैं उनके पास फिर से लौटूँगा क्योंकि ये ग्रामीणों की भड़ास रहती है अगर पूरी नहीं निकालो तो उस समय झगड़ा कर देते हैं जहाँ भूतपूर्व बनती है तो। चलिए तो हम फिर से बात करेंगे। जी।
जैसे कि हमारे यहाँ शिवराज सिंह ने अभी एक डैम का निर्माण चालू किया था और घोषणा कर गए थे तो उसमें थोड़ा सा काम भी हुआ है, लेकिन उसको फिर बंद करवा दिया है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो ये हमारे किसानों के जैसे कि पैसे ऐसे डलने थे वो सब रुके हुए रुके हुए हैं। तो ये क्या ये
ये बड़ा ये बड़ा प्रोडक्ट था और उसमें ये कहना था इंजीनियरों का कि उसमें पत्थर निकल पड़ा, उसमें दिक्कत हो रही है, इसीलिए वो डैमेज हो जाएगा वो आगे चल के।
ऐसा ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि यहाँ के जो ठेकेदार हैं वो लोग कहते थे कि पहले इन्होंने एनओसी नहीं दे पाई और एनओसी के बाद में फिर टेंडर में काम चालू हुआ है। काम चालू होने के बाद में जो कुछ किस्तें निकल भी चुकी हैं इसकी और किस्तें निकलने के बाद में अब दूसरे ठेकेदार से फिर दोबारा से किया तो वो टेंडर बढ़ा के बोलने लगा कि हम टेंडर बढ़ा के देंगे।
अगर बात करें कांग्रेस के डॉक्टर साहब गोविंद सिंह गोविंद सिंह यहाँ से वो वापस ले गए हैं, मोह रख दी उन्होंने। तो उनको भी उस समय थोड़ा सा रहम नहीं आया। वैसे ही तो अपने सेवड़ा पे सभी लोग उतारू थे तो वो भी एक ऑफ़िस जो थी ना अपना डैम वाली, वो जा कर के मोह रख दी उन्होंने।
डॉक्टर साहब ने रखी है।
जी जी।
नहीं तो डॉक्टर साहब ने कुछ सोच के ही रखी होगी क्योंकि वो नेता प्रतिपक्ष हैं।
हाँ। और जब धीरे धीरे मतलब यहाँ से जब सिस्टम ही दूर जाएगा तो ये तो डैम तो बंद हो ही जाएगा।
नहीं ऐसा ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि डिश डैम से जो हमारे उस पार के अठारह गाँव गाँव हैं उनके लिए सिंचाई के माहौल से सोचा होगा कुछ उन्होंने कि इस, इस वजह से उधर।
हम्म। मुँह जा करके रखा।
हाँ तो उधर उसी साइड में तो पानी जाना था।
अच्छा अच्छा। तो गजन भाई और भी कुछ विशेष कहना चाहोगे आप?
विशेष कहना ये है कि जैसे कि हमारे गांव से ये रोड रतनगढ़ वाली माता के लिए जा, जाता है।
ये तो डल चुका ना रोड?
कहाँ डल चुका है? आगे जाके देखिए आप कैसा डला हुआ है। तो इसको डम्मर स्वीकृत कराना चाहिए बीजेपी सरकार को अठारह।
ये।